आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question है हमारा Indian Railway Catering and tourism Corporation Limited, जिसको हम आईआरसीटीसी भी कहते हैं, ठीक है। अब इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है government of India enterprise E-ticket booking on the website, a guide register as an individual registration is free. अब यहाँ पर बताया गया कि आईआरसीटीसी साइट पर ये हमें गिवन रहता है, ठीक है, जहाँ पर ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन लिखी रहती है like log in by entering your user name and password, the plan my travel and book tickets page appears. जैसे ही यहाँ पर क्या होता है कि एक साइट है आईआरसीटीसी की, ठीक है, वहाँ पर अगर हम टिकट को बुक करने के लिए वेबसाइट खोलते हैं तो सबसे पहले वहाँ पर यही लिख के आता है रजिस्ट्रेशन फ्री है, ठीक है, अगर आप रजिस्टर्ड हैं ऑलरेडी तो उसके बाद अपना यूज़र नेम और password एंटर करने के लिए हमें बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद प्लान माई ट्रेवल या फिर बुक टिकट्स पेज अपीयर हो जाता है, ठीक है। Use help option for any help required to book tickets. उसके बाद टिकट बुक्स करने के लिए अगर कोई हेल्प चाहिए होती है तो वो भी वहाँ पर अवेलेबल होती है, ठीक है। कुछ इस टाइप से वहाँ पर टिकट मेंशन होती है, ठीक है। उसके बाद लिखा रहता है fill in the details by following the guidelines given below. अब जो गाइडलाइंस गिवन रहती है उसके बाद हमें ये जो फॉर्म हमें गिवन रहता है उसको फिल करना होता है, ठीक है, टिकट बुक्स करने के लिए, ओके। उसके बाद यहाँ पर इसी टाइप की कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन रहती है, किस तरीके से फॉर्म को भरना है वो भी गिवन रहता है, कितने लोगों के लिए भरना है, कौन सी टिकट आई मीन कौन सी ट्रेन के लिए टिकट बुक करनी है, ये सारी चीज़ें वहाँ पर अवेलेबल रहती है, ठीक है, आईआरसीटीसी की साइट पर, ओके। तो आगे हमें ये बताया है because of technological advancement it has become possible to book railway ticket through internet from home, office etcetera. अब इतनी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आ गई है कि अब टिकट को books I mean tickets book कर सकते हैं हम Internet से, ठीक है, चाहे हम घर पे हो, चाहे हम office में हो या फिर कहीं भी हो, हम आराम से अपने फ़ोन से या फिर लैपटॉप की हेल्प से टिकट्स को बुक कर सकते हैं, ठीक है। पहले क्या होता था कि हमें रेलवे स्टेशन जाना पड़ता था, लाइन में लगना पड़ता था और देन जब हमारी टर्न आती थी तब हम सारी इन्फॉर्मेशन दे के टिकट अपनी बुक कराते थे, ठीक है, लेकिन अब ऐसा नहीं है, ओके। तो अब क्वेश्चन ये है हमारा, name and explain the component of business environment indicating in the above case. अब हमें बताना है कि जो बिजनेस एनवायरनमेंट का कंपोनेंट यहाँ पर इंडिकेट है इस केस में, वो हमें बताना है, ठीक है। तो जैसा कि हमने इस पूरे क्वेश्चन को पढ़ा है, बात यहाँ पे किस चीज़ से, किस चीज़ से रिलेटेड हो रही है, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट से रिलेटेड, ठीक है। पहले क्या था, पहले कोई ऐसी एडवांसमेंट नहीं थी तो लोगों को ऑफलाइन ही टिकट को बुक करना पड़ता था, बट अब ऑनलाइन सब कुछ हो जाता है, है ना। तो अगर बात यहाँ पर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की हो रही है तो हमारा जो कंपोनेंट है, कंपोनेंट ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट, हमें यही आइडेंटिफाई करना है ना।
ठीक है, तो वो हमारा हो जाएगा टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट, जो कि क्या इंक्लूड करते हैं, forces related to scientific improvements and innovations. जितने भी साइंटिफिक इंप्रूवमेंट्स और इनोवेशन को लेके, आई मीन इनसे रिलेटेड जितने भी फोर्सेस होते हैं वो सारे किस में आते हैं, टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट में। ठीक है, जो कि किस लिए होते हैं, प्रोडक्ट्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए। ओके, तो हमसे यहाँ पे कंपोनेंट पूछा था इस पूरे आईआरसीटीसी का एग्जांपल देके, वो कंपोनेंट हमारा क्या हो गया, technological environment. Okay, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।